Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, आज SSC CGL का जो फर्स्ट से लेके फोर्थ फोर्थ शिफ्ट तक जो भी एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं उसको आज हम देखेंगे। कौन सा? आज दिसंबर, तीन दिसंबर का देखेंगे, तीन दिसंबर का, ठीक है। तो शिफ्ट वन का पहले क्वेश्चन देखेंगे, फिर शिफ्ट टू का देखेंगे, फिर शिफ्ट थ्री का देखेंगे, फिर शिफ्ट फोर का देखेंगे। यदि क्वेश्चन कुछ आपको लगे कि और कोई क्वेश्चन पूछा गया था तो आप वो कमेंट सेक्शन में वो क्वेश्चन को बता दें, ठीक है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला शिफ्ट वन का पहला क्वेश्चन है, कोशिका का विभाजन कितने वर्गों में होता है? तो कोशिका का विभाजन जो दो वर्गों में होता है, ठीक है, ऑप्शन मतलब दो वर्गों में होता है, एक असूत्री विभाजन प्रोकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक जीवों में और दूसरा सूत्री विभाजन या समसूत्री विभाजन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन शिफ्ट वन का अगला क्वेश्चन है, विद्युत धारा का एसआई मात्रा क्या है? तो विद्युत धारा का एसआई मात्रा क्या है? एम्पियर है, ठीक है। एसआई मात्रा क्या है? एम्पियर है। एक कुलम प्रति सेकेंड की दर से प्रवाहित विद्युत आवेश को एक एम्पियर धारा कहते हैं। तो विद्युत धारा का एसआई मात्रा क्या हो जाएगा? एम्पियर हो जाएगा। इसका जो पहला क्वेश्चन था, कोशिका का विभाजन कितने वर्गों में होता है? ए, कहीं कहीं दो दिया था लेकिन कहीं तीन दिया गया है। एक असूत्री विभाजन, सूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन होगा, ठीक है। कोशिका का विभाजन तीन वर्गों में होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, बलात् श्रम के अनुच्छेद के तहत कितने साल के बच्चे को कारखाने में काम करने से निषेध है? तो चौदह वर्ष से कम आयु आयु का। और कौन सा अनुच्छेद में आता है? आर्टिकल नंबर ट्वेंटी फोर में आता है। चौदह वर्ष से कम आयु के किसी भी बच्चे को कारखाने में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा या किसी अन्य खतरनाक काम में भी नहीं लगाया जाएगा, ठीक है। आर्टिकल नंबर चौबीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूना पत्थर का रासायनिक सूत्र क्या है? चूना पत्थर मतलब लाइमस्टोन, ठीक है। इसका जो रासायनिक सूत्र है calcium carbonate C A C O three, जो कि विभिन्न क्रिस्टलीय रूपों जैसे कि खनिज, कैस्टेलाइट या एरेगोनाइट से मिलकर बनी हुई है। तो चूना पत्थर का जो रासायनिक सूत्र होगा सी ए सी ओ थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, मैग्नीशियम ऑक्साइड का रासायनिक सूत्र पूछा है तो एम जी ओ होता है। मैग्नीशियम ऑक्साइड का रासायनिक सूत्र एम एम जी ओ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, हरिसेन किसके दरबारी कवि थे? तो हरिसेन समुद्रगुप्त का दरबारी कवि थे, ठीक है। वे चौ, चौथी शताब्दी के संस्कृत कवि, राजनीतिज्ञ और सरकार के मंत्री थे। कौन? हरिसेन, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ऐहोल अभिलेख किसने लिखा है? तो ऐहोल अभिलेख जो है किसने लिखा है? रवि कीर्ति ने लिखा था। रवि कीर्ति कौन थे? जो कि चालुक्य नरेश जो थे पुलकेशिन द्वितीय, पुलकेशिन द्वितीय जो हरि वो हर्षवर्धन को पराजित किया था, ठीक है, दक्षिण अभियान करने से उसको रोक दिया था हर्षवर्धन को। तो क्या है कि ऐहोल से चालुक्य नरेश पुलकेशिन द्वितीय, पुलकेशिन द्वितीय का छह सौ चौबीस का एक अभिलेख प्राप्त हुआ है, ठीक है, जो कि संस्कृत महाकाव्य काव्य परंपरा में लिखा गया है और इसका कवि कौन है? रवि कीर्ति है, ठीक है, ऐहोल अभिलेख रवि कीर्ति ने लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, बी बी टू सी का मतलब क्या होता है? तो बिजनेस टू कंज्यूमर होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, कालिदास सम्मान 2022 में किनको प्राप्त, किनको मिला? तो देखिए कालिदास सम्मान जो होता है मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाता है, ठीक है, और किनको मिला है? जो पद्म भूषण बुद्धादित्य मुखर्जी जो है सितार वादक, और पद्मश्री पुरु दाधीच जो कि कथक नृत्य है, वासुदेव कामत जो कि चित्रकला के क्षेत्र से है, और रंगकर्मी एवं प्रसिद्ध अभिनेता राजीव वर्मा को शासन के प्रतिष्ठित अलंकरण राष्ट्रीय कालिदा, कालिदास सम्मान से विभूषित किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, वर्तमान में मेघालय के राज्यपाल कौन है? तो मेघालय के वर्तमान में राज्यपाल है बी डी मिश्रा, ठीक है, बी डी मिश्रा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत के वंश का क्रम सजाइए। तो दिल्ली सल्तनत में कौन कौन आए? देखिए दिल्ली सल्तनत में पहले आया गुलाम वंश, गुलाम वंश के बाद आएगा खिलजी वंश, खिलजी वंश के बाद तुगलक वंश, तुगलक वंश के बाद सैयद वंश, सैयद के बाद लोदी वंश, और लास्ट में जो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था 1526 ईस्वी में, किनके बीच हुआ था? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में। तो उसमें बाबर का विजय हुआ था और मुगल वंश का स्थापना हो गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 किनको मिला है? तो युवा एवं बाल पुरस्कार 22 भारतीय भाषाओं के लिए दिए जाते हैं, ठीक है, साहित्य अकादमी पुरस्कार। और किनको मिला है? तो हिमांशु वाजपेयी को मिला है, ठीक है। उनका जो कहानी संग्रह था किस्सा किस्सा लखनऊआ, ठीक है, लखनऊ के आयामी किस्सों के लिए मिला है, और अंग्रेजी में मिला था मेघा मजुमदार को, ठीक है। उनका उपन्यास था, उपन्यासकार उपन्यास क्या था? ये वर्णिंग था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में कौन संतूर वादक है? तो संतूर वादक कौन है? पंडित शिव कुमार शर्मा, ठीक है, पंडित शिव कुमार शर्मा जो कि प्रसिद्ध संतूर वादक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोरेक्स का रासायनिक सूत्र क्या है? तो N A two B four O five O H whole four into eight H two O, ठीक है, ये तो याद करने वाला अपना याद कर लो कर लेता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2020 में हॉकी टीम के कप्तान कौन थे? तो मनप्रीत सिंह है, ठीक है, हॉकी टीम के कप्तान थे कौन? मनप्रीत सिंह। और जो महिला हॉकी टीम का कप्तान है रानी रामपाल है, ठीक है।
निम्नलिखित में से किस मंदिर का निर्माण चंदेल शासक ने करवाया था? तो वो जो है कौन, खजुराहो का, जो खजुराहो जो मध्य प्रदेश में पड़ता है, वहाँ का जो मंदिर का निर्माण नौ सौ पचासवीं ईस्वी में चंदेल शासकों द्वारा करवाया गया था। ठीक है, अब वो शिफ्ट वन का था, अब मैं शिफ्ट टू का देखूंगा। क्या? शिफ्ट टू का देखूंगा। एशिया और यूरोप को कौन सा पर्वत अलग करता है? तो यूराल जो पर्वत है एशिया और यूरोप को अलग करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, औरंगजेब की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? देखिए मुगल जो वंश का जो लास्ट जो शक्तिशाली राजा था कौन था? औरंगजेब था। क्योंकि औरंगजेब की मृत्यु के बाद सत्रह सौ सात ईस्वी में जब उनकी मृत्यु हो गया तो उसके बाद क्या है कि जे, उत्तर मुगल काल चालू हो गया। तो उत्तर मुगल काल में फिर फिर वैसा शासक आया नहीं जो मुगल वंश को ज़्यादा मतलब मजबूती प्रदान करे। ठीक है, तो औरंगजेब की मृत्यु किस वर्ष हुआ? उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुआ। जाट जटिन नृत्य किस राज्य से है? तो ये बिहार, बिहार का है। ठीक है, जात, जात जटिन नृत्य, ठीक है, कहाँ का है? बिहार का है, और विदेशिया भी बिहार का है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रेंच ओपन 2022 कब हुआ? तो फ्रेंच ओपन 2022 हुआ 22 मई से 5 जून 2022 तक। ठीक है, फ्रेंच ओपन पहले कौन सा होता है? पहले ऑस्ट्रेलियन होता है, फिर फ्रेंच होता है, फिर विंबलडन होता है, फिर यूएस होता है। ठीक है, तो फ्रेंच ओपन कब हुआ था? 22 मई से 5 जून 2022 तक हुआ था। ठीक है, next question, Oscar of Oscar Grammy Oscar of Grammy award जीतने वाला कौन थे? मतलब पहले भारतीय थे वो कौन थे जो ऑस्कर और ग्रैमी पुरस्कार दोनों जो जीतने वाले भारतीय कौन थे? तो वो कौन थे? ए आर रहमान। ठीक है, ए आर रहमान ऐसे पहले भारतीय हैं जिन्हें ब्रिटिश भारतीय फिल्म स्लम डॉग मिलेनियर में उनके संगीत के लिए दो ऑस्कर प्राप्त किया गया है। ठीक है, <clears throat> ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एशिया का सबसे बड़ा सीएनजी प्लांट कहाँ खुला था? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में। इंदौर के देवगुरिया में कभी कच्चा डंप होता था, आज यहाँ पंद्रह एकड़ में डेढ़ सौ करोड़ की लागत से देश का सबसे बड़ा और पूरे एशिया में कई मायने में अनूठा बायो सीएनजी संयंत्र तैयार हो चुका है। ठीक है, तो कहाँ पे एशिया का सबसे बड़ा सीएनजी प्लांट खुला है? तो इंदौर में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कौन सी पंचवर्षीय योजना कृषि और रोजगार पर आधारित है? तो पांचवी कृषि पांचवी पंचवर्षीय योजना, ठीक है, उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी तक हुआ था। देखिए तीन तीन बार जैसे उन्नीस सौ साठ, ठीक है कोई बात नहीं, पांचवी पंचवर्षीय योजना में ए, <clears throat> हाँ तीन बार उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर और उन्नीस सौ अठहत्तर से अस्सी और उन्नीस सौ नब्बे से बानवे, तीन बार पंचवर्षीय योजना अवकाश अवकाश था उसमें। ठीक है, तो पांचवी पंचवर्षीय योजना ने रोजगार, गरीबी उन्मूलन, गरीबी हटाओ और न्याय पर जोर दिया। योजना ने कृषि उत्पादन और रक्षा में आत्मनिर्भरता पर भी ध्यान केंद्रित किया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सबसे ज्यादा साक्षरता दर कौन सा राज्य का है? तो किसका है सबसे ज्यादा साक्षरता दर? केरल है। ठीक है, और सबसे कम साक्षरता दर किसका है? तो बिहार का है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? तो 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Be the change you want to see in world किसने कहा था? तो किसने कहा था? महात्मा गांधी। ठीक है, महात्मा गांधी। अब हम थर्ड शिफ्ट के क्वेश्चन पे आते हैं। थर्ड शिफ्ट का पहला क्वेश्चन है, छाता स्कीम मतलब किस राज्य की योजना है? तो उड़ीसा, उड़ीसा सरकार द्वारा इस योजना की शुरुआत की गई थी। वहाँ का मुख्यमंत्री कौन है? अभी वर्तमान में है कौन मुख्यमंत्री? नवीन पटनायक है। ठीक है, छाता स्कीम अर्थात छत से जल भृत एक कृत्रिम रूप से वर्षा जल का सामुदायिक दोहन और संचयन योजना शुरू की है। तो छाता स्कीम किस किस राज्य की योजना है? तो उड़ीसा सरकार की योजना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। वांगला फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? तो वांगला जो फेस्टिवल है मेघालय राज्य में मनाया जाता है। ठीक है, ए, कौन सी जनजाति मनाती है? तो वहाँ के जो गारो गारो जनजाति है उसके द्वारा नवंबर के महीने में फसल कटाई के समय ये उत्सव मनाया जाता है। वांगला फेस्टिवल कहाँ का है? तो मेघालय का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोवा के वर्तमान में सीएम कौन है? मतलब जो सीएम है कौन है? सब प्रमोद सावंत है, जो कि तेरहवें नंबर के मुख्यमंत्री है। कहाँ का? गोवा का, तेरहवें नंबर का है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। आंचल योजना किस राज्य से संबंधित है? तो आंचल योजना जो है राजस्थान राज्य से संबंधित है। का अजमेर और जयपुर जिला में यह चलाया जा रहा है आंचल योजना। ठीक है, तो आंचल योजना कहाँ का है? राजस्थान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। फीफा वर्ल्ड कप जो महिला का फीफा वर्ल्ड कप है 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो महिला विश्व कप जो फीफा वर्ल्ड कप हो रहा है होगा 2023 का, वो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में आयोजित किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? तो जिप्सम का रासायनिक सूत्र जो है क्या है? C S O four into two H two O है। ठीक है, जिप्सम एक नरम सल्फेट खनिज है जिसका उपयोग उर्वरक के रूप में किया जाता है। जिप्सम का उपयोग कहाँ किया जाता है? उर्वरक के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अंतिम शक्तिशाली मुगल शासक कौन था? तो अंतिम शक्तिशाली जो मुगल शासक था कौन था? औरंगजेब था। क्योंकि औरंगजेब की मृत्यु के बाद, औरंगजेब की जब मृत्यु हो गई तो जितना भी सरदार था, जैसे में हो गए बंगाल में, सब अपना अपना स्वतंत्र, अपना जो स्वतंत्र अपने को घोषित कर लिया था। उसके बाद जितना भी आया <clears throat> उत्तर मुगल काल में, वो उतना शासक शासक मजबूत नहीं थे। तो अंतिम शक्तिशाली मुगल शासक कौन थे? औरंगजेब। और औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी? सत्रह सौ सात ईस्वी में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। आर्टिकल तीन सौ अड़सठ संबंधित है। देखिए आर्टिकल तीन सौ अड़सठ ये बहुत सारे एसएससी का एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो संविधान संशोधन से है जो कि भाग ट्वेंटी में आते हैं और ये कहाँ से लिए गए हैं? ये साउथ अफ्रीका से लिया गया है। ठीक है, तो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ संबंधित है संविधान संशोधन से। एक और मतलब आप भाग भाग देख लीजिए, जैसे मैं भाग इलेवन हो गया, संघ राज्य का संबंध हो गया, ठीक है, और निर्वाचन निर्वाचन भाग पंद्रह में है, और राजभाषा जो है भाग सत्रह में है, और आपात उपबंधन है जो भाग अठारह में है। और एक क्वेश्चन एक लोग को कंफ्यूज कर देता है, जैसे मैं संघ राज्य क्षेत्र जो कि भाग आठ में है, और संघ राज्य संबंध यदि पूछेगा तो भाग इलेवन में है। तो इसका क्वेश्चन क्या था? आर्टिकल तीन सौ अड़सठ जो संबंधित है संविधान संशोधन से है, ठीक है, भाग बीस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन शिफ्ट फोर में आते हैं। शिफ्ट फोर का पहला क्वेश्चन आते हैं, अजमेर को किसने बसाया था? देखिए अजमेर, अजमेर को वहाँ पे ख्वाजा निजामुद्दीन जो थे वहाँ का वो क्या है, वहाँ पे दरगाह भी है, ठीक है। ग्यारह सौ बारह ईस्वी में अजय राज चौहान जो थे, अजय मेरू जो अजमेर की स्थापना किए थे, ठीक है, और वो राजधानी बनाया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नीति आयोग का सीईओ कौन है? देखिए नीति आयोग का वर्तमान में सीएम है परेश, परेश, परमेश्वरन अय्यर, ठीक है, परेश, परमेश्वरन अय्यर। और नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? नीति आयोग का अध्यक्ष है अभी जो देश का प्रधानमंत्री होता है, मतलब नरेंद्र मोदी। और उपाध्यक्ष कौन बने हैं अभी? उपाध्यक्ष बने हैं सुमन बेरी, ठीक है। तो इसमें पूछा था नीति आयोग का सीईओ परमेश्वरन अय्यर, यदि आगे का शिफ्ट में यदि क्वेश्चन पूछ दे तो नीति आयोग का उपाध्यक्ष कौन है, तो सुमन बेरी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सुप्रीम कोर्ट के उनचासवें जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन बने हैं? तो देखिए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन बने? यू यू ललित, उनचासवें नंबर का है, ठीक है। जो और देश का जो चीफ जस्टिस बनते हैं उनको जो शपथ दिलाता कौन है? तो भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं। तो भारत के राष्ट्रपति अभी वर्तमान में कौन है? द्रौपदी मुर्मू है। और वो कितने नंबर की है? वो पंद्रहवें नंबर की है, ठीक है। और पचासवें अभी पचासवें जो चंद्र चंद्रचूड़ साहब है, जो कि पचासवें चीफ ऑफ जस्टिस वर्तमान में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उगादी फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो उगादी फेस्टिवल जो है आंध्र प्रदेश में मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहिनी अट्टम किस राज्य का लोक नृत्य है? देखिए मोहिनी अट्टम क्या है कि ये लोक नृत्य SSC CGL में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो मोहिनी अट्टम जो है केरल का एक लोक नृत्य है, जिसे प्रकृति नामक एक युवती ने क्या है नृत्य एवं संगीत के माध्यम से स्वयं को मंदिर के देवता को समर्पित करने के लिए किया था। तो मोहिनी अट्टम किस राज्य का लोक नृत्य है? तो केरल का है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे है, रवि कीर्ति का संबंध किस वंश से है? देखिए रवि कीर्ति ऐहोल अभिलेख। चालुक्यों ने संरचनात्मक मंदिरों के निर्माण में, मतलब चालुक्य वंश है, किस वंश है? तो चालुक्य वंश है, ठीक है। रवि कीर्ति का संबंध किस वंश से है? तो चालुक्य वंश से है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर है? देखिए धुआंधार जलप्रपात जो है नर्मदा नदी पर है, और वो कहाँ पे है? तो वो है जबलपुर में, ठीक है। और वो 10 मीटर की ऊंचाई से गिरने वाला है, इस पर, प्रपात की एक छठा अनुपम है, ठीक है। धुआंधार जलप्रपात कहाँ का है? नर्मदा नदी पर है और जबलपुर में है, एमपी। सबसे ज़्यादा बांध किस नदी पर है? तो सबसे ज़्यादा बांध गंगा नदी पर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, बस यही तक क्वेश्चन था। और हाँ, सबसे ज़्यादा बांध किस नदी पर? तो गंगा नदी पर, ठीक है। तो आज का क्वेश्चन फर्स्ट चारों Shift का यहीं तक था, ठीक है दोस्तों।